ये गाइज इसे विजल कुमार सेन यूट्यूब चैनल इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जॉब्स ऑपर्चुमिटीज अप्टर इलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंग और मैं इंडिया की बात करूंगा अगर आप किसी और कंट्री से विलॉंग करते हैं तो आप इस वीडि इस वीडिक फर्स्ट इयर सगयनियर थर्ड इयर इवन फॉर्थ यर में भी हैं जो पासओर हो चुके उनके इतना फूटफुल नहीं होगा राइट तो आई ओप सो जो बंदे यह चाना चाहते हैं लेटे के लिए बात कितने जॉब्स हैं कहां जा सकते हो सेलरी जदा कहां म ठड़ेगो ना चलिए सुरो करते हें उध्येंग बात करें जॉब्स हमारे पास दो पार्ट में आता है और इक क्या आता है युख हमारे पास जप्राइव और एक क्या गौर्म्मेंट है हम दोनों डिसकस करेंगे इसी वीडियो में प्राइवेट जोब में हमारे पास अगर कोई बंदा इलेक्टर इंजिनिंग करता है उसके पास दो तरीका होता है प्राइवेट जॉब को लेने का एक क्या होता है कैमपस से मतलब क्या होता है कॉले में company आएगी interview होगा और companies क्या करेंगे आपको in appointment letter देंगे joining का एक होता है campus placement अब तक मैं 10 साल में जो देखा है या फिर सुना है या analysis किया है सबसे आसान तरीक है job लेने का क्या है वो campus placement पहला सबसे ज़्यादा salary कब मिलता है package हो मिलता है कब मिलता है जब हमारा selection होता है campus placement के थूप irrespective of branches irrespective of colleges मतलब किसी कोई भी college हो कोई भी branch हो राइट तो campus placement से क्या होते हमारा काफी अच्छा क्या मिलता है salary मिलते है और असान भी होता है अब गाइस बात करेंगे आप campus आप campus से job लेना comparatively difficult है as well as salary भी कम मिलता है अब यहाँ पर खास बात करेंगे salary कितना मिलता है इसे मैं बोलता हूं जितने भी बच्चे भी पढ़ाई कर रहे हैं campus placement के जरी हाँ फिर भी पढ़ना तो पड़ेगा हर जगा लेकिन आइटी मिलेगा तो आपके पास एक प्लैटफॉर्म शांदार मिलता है प्लैस्मेंट शांदार होता है राइट अगर आइटी में चले जाओ कुछ तो बेटर मिलेगा आपको ना तो आप जितना मेंट कर सकते हो कर लो मेंट हाँ जो हो सकते हैं बहुत सरे बच्चे भी नहीं हूं तो मैं क्या करूं बैसाब मैं भी किस दोनों में से कहीं से लेकि आपके पास यह सारी जॉब्स वेट कर रहे हैं आपकेंपर जो जॉब है वो भी वेट कर रहे है राइट आपकेंपर से जॉब्स का सिलसे ऐसे सुरू होता है आठ हजार से लेके दस हजार पर मंद बारह हजार पर मंद पंदरह हजार पर मंद और काफी शांदार अगर आप पर सेर्दी मिलता है यह जैनरल कंडिशन बता रहा हूं जैसे अभी प्राकितिक आपदा है अब मिलने का जौब मिलने का मुस्किल है विकॉज थोड़ा प्रॉब्लम है हर जगा पूरे वर्ल्ड में तो यह आपके पास दो तरीका है केंपस प्लेस्मेंट से जौब लेने का और अपकेंपस एक है प्राइवेट सेक्टर यहां पर एखास पर बताऊंगा कुछ कंपनी जो पीची जोते हैं मतलब equivalent to government job होता है, वो अच्छे college में जाते हैं, campus placement के लिए, like IIT में जाते हैं, कुछ NIT में जाते हैं, तो जो IIT पढ़ते हैं, NIT पढ़ते हैं, उनके पास एक advantage है, equivalent to government job में जाने का directly, लेकिन BTEC वाले को, right, तो इसको आप अच्छा समझें, next हम बात करते हैं, अब क्या, government job के हम बात करते हैं, let's talk about this, that is government job, अगर आप broadly बात करोगे, इंडिया में सारे चाहते हैं, government job करना, right, क्यों, because there are बहुत बड़ा दो reason होता है, एक होता है, stable income आ रहा है, कोई tension नहीं करो काम, right, दूसरा क्या है, एक society में value मिलता है, लेकिन फिलाल मुझे लगता है, उससे भी आगे एक निकल चुका है, start-up, start-up मुझे लगता है, आप सही जा रहा है, और आने बले 10 years में, start-up का जो worth है, काफी और बड़ेगा, because देखो, उस पर हम डिस्कस करेंगे, एक simple idea लेकि लोग क्या करते हैं, खर रोपिया कमा लेते हैं, example लेता और गुवल भी उसके पार है, Facebook उसके पार है, इवन Oyo Rooms उसके पार है, जो मेटो उसके पार है, Swiggy उसके पार है, Uber उसके पार है, छोटे जटा आइडिया इन्होंने क्या कर दिया, इतने बड़े बड़े कंपई ने खड़ा कर दिया, लेकिन ये भी बात सच्छा ही है, सोच वाले रहते हैं कि मुझे कुछ बढ़ा करना है मेरे पास कुछ आईडिया है जो लोगों के लाइप को इंपक्त कर सकते हैं लोगों को हेल्ट कर सकते हैं सिवर ले इविल डेफिनेटली दू सम्थिंग डिफ्रेंट देन जॉब्स बहुत हो नहीं किया आप भी कर सकते है अब गया शुरू करते हैं क्या नेक्स यहान ही हमारा क्या होते हैं खाल नी सरुआ कहा से होगा दो जॺ से टेकनिकल और नउन टेकनिकल देके डोल संसी क्या है और इनटीपीसी जिसमें ए paradार और इस दिफरेंट पोसेश होते हैं IPS banking में State PSE हर स्टेट का होता है SSC CGL UPSC CSE जो आइस ऑफिसर बगर बनते हैं आइस ऑफिसर IPS उसके बाद IAS उसके बाद IRS UPSC CSE से बनते हैं तो इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं आप eligible हो जाते हैं नेक्स अगर बात करते हैं टेक्निकल का तो टेक्निकल के आपके पास दो बड़े बड़े चीज़े हैं वो क्या आपके पास gate उसके तरुसे PSU मिलते हैं और एक आपके पास क्या है UPSC ESC यह दो बड़े बड़े क्या आपके पास opportunities है gate के जरिए और UPSC ESC के जरिए gate में अगर आप ले आते हो रैंक अंडर 400-500 तो आपके पास चांस है PSU में जवाब लेना irrespective of college किसी भी college से हैं gate पास पास तो आपका काम बन जाएगा total कितने बच्चे paper देते हैं हर साल gate के लिए around 2 lakhs people देते हैं paper हर साल gate में every year तो अगर आप अंडर 500 रैंग लाते हो तो आपके पास opportunity है maximum package किस में मिलता है power grid में लगबग मिलता है maximum package around 20 lakhs का CTC मिलता 20 lakhs per year CTC cost to company जैसे कुछ companies हैं बतारों बहुत सब्सक्राइब करते हैं इस साल भी करने वाली है और आप जो पर देंगे तब भी करेंगे करेंगी hopefully इस सब्सक्राइब करने वाली है उनमें कुछ मेरे companies लिखा है जिसमें से DRDO भाई सब्सक्राइब और बार्क यह PSU में नहीं आते हैं बाकि सब्सक्राइब आए बहुत बहुत आर्मी के बाद मुझे लगता है इनका contribution बहुत ज़दा है हमारे country के image को तगड़ा करने का और काफी शांदर करने नो डाउट रहेट यह आपको बता दिया आपको करना है क्या रहेट अब गाइस question बहुत सब्सक्राइब पूछते हैं सेलरी कहां ज़दा है बता हो देखो सेलरी सिर्फ ज़दा कहां बता र सब्सक्राइब तो आप देखें यहां पर सेलरी अगर आप सुरू करते हैं पावर ग्रीड में पीजी जो लिखा मैंने तो आपका सेलरी स्टार्टिंग जो होता है 20 लाग का CTC इन हैंड आते अरते आरांड 1.2 लेक्स का सब्सक्राइगा I think so अभी जो डिसेंट चल रहे है तो आप सोचो जहां पर 1.2.000.000 पर स्टार्टिंग सेलरी होता है सोचो आप 10 सलवाद कहां पहुंच होगा इवन अगर सिंपल आपका जो गौर्मेंट के अकोर्डिंग जो आपका क्या बोलते हैं आपका जो आपका जो सिस्टेम में गौर्मेंट का 10 years में क्या होते हैं स्टेम के अंदर घुसके डारेकली क्या कर सकते हो या फिस जितना मतलब सुधार करना है कर सकते हो आप लोगों को हेल्प कर सकते हैं अब हाला कि आप तो एक और एक यूड क्या रहे हैं जो श्प्रियस बतां आरओर अपको अब नियूज आ रहा कि आम बंडे ही आर्मी में जा सकते हैं जैसे रासिया में एक या ह realization i आइडिया है यह अगर इंप्लिमेंट करते जाए बहुत अच्छा रहेगा मेरे साथ से क्या आप सोचते हो मुझे नहीं पता लेकिन काफी शांदर आइडिया है इसमें को बहुत फाइदा भी है राइट नेक्स्ट बैस्ट अधर ऑप्सन्स क्या बैस्ट ऑप्सन देखिए यह तो बता दिया आपको चीज़े हैं लेकिन देखिए इन चीजों को पाने के लिए आपको उस लेवल का एफट डालना होगा आपको कितना एफट आप पॉशन पॉशन सा कितना पढ़ाई करूं देखिए अगर आप कॉलेज में हैं डेली आप फोर आवर्स सिर्फ इन च कोचिंग बाला टाइम को मिला कर नहीं खोद से पढ़ाई कर रहे हो वह आठ घंटा आपको पढ़ना है ऐसा कर लेते हो तो मैंने देखा है मेरे जो टॉप रेंकर स्टूडेंट रहे हैं अराउंड 9 रेंक आया था मेरे स्टूडेंट का उसका काफी बच्चोंगा 100 पर-year salary average देखिए average मतलब क्या होता है आपको बता है average मतलब 25 लाक्स मतलब काफी अच्छा होता है यह कब मिलेगा जब आप क्या करेंगे आयम से आयम से MBA कर लोगे तब और हर आयम में इतना package नहीं मिलता है आयम अमदावाद में काफी शांदर package है जो मैंने देखा अब तक तो वहां से करेंगे इतना package आपको मिल सकता है एगें effort डालना पड़ेगा आपको यहां पर और आप डाल सकते हैं मुझे पता है राइट आयम से M Tick कर लो अगर आपको research में interest है आयटी से M Tick करो PSG बाहर से करो किसी अल दुसरे country में जाके इंडिया भी कर सकते हो राइट जैसे आपको जर्मनी जाना है बहुत से जर्मनी जाने का सब रहता है खास करके mechanical वालको DAAD Dad का program रहता है राइट उसके दूशे जा सकते है Germany because मेरे एक known Germany गया थे कुछ साल पहले तो आप भी जा सकते हैं इसके जर्या राइट तो guys I hope so I have covered all the things जो मुझे cover करना था last में ही बताऊंगा देखो यह सब जानगे आप अच्छी बात है लेकिन आपको काम करना है आपको path को choose करना कि मुझे करना क्या life में थोड़ा आप research क कर सकते हैं किसमें क्या होता है because सब चीज यहां पर cover करना थोड़ा इतना time consume बहुत time consume होता है तो आप क्या करेंगे थोड़ा decide करो मुझे करना क्या technical non technical MBA private job उसके बाद off campus क्या आप किसमें आपका जो category है किसमें suitable है कहां feet बैठता है right मतलब किस category के इंसान हो कहां feet बैठता है आपके आपके अंदर के चीजें उसके according उसका करने का करने का सुरू करना है and definitely you will get something in your life I assure you that because यह जो steps मैंने खुद फॉलो कर आपने लाइप में और जो कुछ आपके समने हो या right thank you very much for watching like current video go share to your stuff or enjoy life को जरूर God bless you all thank you very much and subscribe to channel and press the bell icon if you are new to new to this video bye bye God bless you all